खोशंगाबाद जिले की सिवनी मालवा तहसील के आदिवासी अंचल के गाओ गानगिया की महिला के कोरोना टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद जहां सुरक्षा की दृष्टी से प्रशासन ने परिवार के आठ लोगों को होम आइसोलेट कर दिया था इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना पॉजिटिव महिला के परिवार के आठ लोगों के कोरोना सेंपल भी कलेक किये है कलेक किये सेंपल को टेस्टिंग के लिए भुपाल की लैब में भेजा जा रहा है वही कोरोना पॉजिटिव महिला के पती और बेटे महिला के साथ भोपाल में ही होने के चलते उनकी भोपाल में ही कोरोना सेंपल कलिक किये गए थे महिला के पती और बेटे को भोपाल में रैन बसेरा में क्वारिन्टाइम किया हुआ है कोरोना पॉजिटिव महिला के परिवार के लोगों के सेंपल कलिक करने के लिए गुरुवार को स्वास्थ्य विभाग की टीम पहुची थी स्वास्थ्य विभाग की टीम ने परिवार के दो बच्चों के सेंपल भी लिये है जिसमें एक दो वर्षिय और छे मार का बच्चा भी शामिल है अब स्वास्थ्य विभाग इन सभी लोगों की कोरोना रिपोर्ट का इंतजार कर रहा है कल ग्राम धाकनेपुरा में जो कि गांगया शेत्र में आता है तो उसमें आठ लोगों की सेंपलिंग की गई कोविड-19 की क्योंकि उनकी जो मदर है जो घर के परिवार के सदस्य है वह एक पॉजिटिव निकली है सुल्टानिया अस्पताल भुपार में उसके पाद इन आठ सदस्यों उनके घर के आठ सदस्यों के हमारे द्वारा सेंपलिंग की गई और उनको जाच के लिए भुपार रिजवाया कि अदल्टानिया अस्पताल भुपार।